एनवीएन के साथियों, Hasan Kamaal का नमस्कार, Hasan Kamaal का सलाम। BJP के प्रेसिडेंट Jagat Prakash Nadda हो गए, जेपी नड्डा, जो हिमाचल प्रदेश से हैं और जो पहले हेल्थ मिनिस्टर भी रह चुके हैं कैबिनेट में, वो हो गए हैं। वो कुछ अरसे से, कुछ महीनों से वो एक्टिंग प्रेसिडेंट, कारगुजारी जिस प्रेसिडेंट के तौर पर काम कर रहे थे। लेकिन जब ये हुआ तो मुझे ये खबर आई कि एकदम दो दिन में कैसे हो गया। भाई, BJP का जब प्रेसिडेंट बनता है तो, बल्कि किसी भी पार्टी में जब इलेक्शन होता है तो चाहे इलेक्शन ना हो, वैसे ही प्रेसिडेंट चुन लिया जाए जैसे नड्डा को चुना गया है या जैसे कांग्रेस में चुना जाता है, यूनानिमस, बगैर किसी विरोध के चुन लिया जाता है, तब भी आठ दस दिन तक बड़ी हलचल मची रहती है कि भाई इलेक्शन होने वाला है, इलेक्शन होने वाला है, और जो है वो चार्ज जो है वो एक प्रेसिडेंट से दूसरे प्रेसिडेंट को दिया जाने वाला है। यहाँ तो कोई खबर ही नहीं थी, वह अचानक मालूम हुआ कि नॉमिनेशन हो गया और नॉमिनेशन होने के बाद वो प्रेसिडेंट बन गए। मेरे समझ में नहीं आई कि मुझे नहीं लगा ये कोई बहुत नॉर्मल एक्टिविटी। मोदी जी ने बहुत तारीफ़ें भी की Amit shah की, लेकिन Amit shah ने एक लफ्ज़ भी नहीं बोला, नड्डा को मुबारकबाद भी नहीं दी, गले में उनके हार ज़रूर पहना दिया, लेकिन एक लफ्ज़ नहीं बोला। तो मैंने कुछ सोचा इसकी वजह क्या है, तो मुझे अचानक याद आया कि एक दो तीन दिन पहले छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल का एक बयान वायरल हुआ। उन्होंने यह कहा कि NRC के मसले पर नरेंद्र मोदी और Amit shah में कुछ मनमुटाव चल रहा है। बात कहाँ तक सही है मुझे नहीं मालूम, लेकिन बात बहुत गलत भी नहीं लगती। गलत क्यों नहीं लगती? आपको ख्याल होगा कि दिल्ली के रामलीला ग्राउंड में नरेंद्र मोदी ने यह कहा कि NRC तो कभी डिस्कस ही नहीं हुआ, ये लफ्ज़ ही कभी नहीं सुनाई दिया। और उसके फौरन बाद धड़ाधड़ लोगों ने दिखाना शुरू किया कि पार्लियामेंट के अंदर नरेंद्र Amit shah जो है वो कह रहे हैं कि NRC तो आएगा और सारे मुल्क में आएगा और ये होगा वो होगा। उससे पहले प्रेसिडेंट के एड्रेस में भी NRC का नाम था। तो ये पहली मर्तबा मेरा ख्याल है कि नरेंद्र मोदी को यह लगा कि Amit shah की वजह से उनका खेल बहुत ख़राब हो रहा है। कहाँ तक दुरुस्त है मुझे नहीं मालूम, लेकिन जब बघेल ने ये बात कही तो मुझे लगा कि ऐन मुमकिन है। इसीलिए जब ये अचानक तब्दीली हुई और Amit shah की जगह पर नड्डा आ गए तो अब कई सवाल खड़े होते हैं। सवाल ये है कि खुद नरेंद्र मोदी ने भी कहा और सारी दुनिया में कहा जाता है कि Amit shah ने BJP को दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बना दिया है और सबसे ज़्यादा दौलतमंद रिचेस्ट पार्टी बना दिया। अब सबसे बड़ी पार्टी बना दिया है वो तो उसमें कहते हैं 18 करोड़ मेंबर हैं, मगर उसमें मुझे दम नहीं लगता है, इसलिए कि ट्विटर पे उन्होंने जो सर्वे लिया है तो सिर्फ 22 लाख लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है, तो 18 करोड़ हैं या नहीं वो पता नहीं, लेकिन सबसे ज़्यादा दौलतमंद पार्टी BJP है और वो Amit shah ही ने बनाया था। अब सवाल यह है कि नड्डा के प्रेसिडेंट के बनने के बाद वो जो हज़ारों करोड़ रुपया BJP की तिजोरी में बंद है, उसकी चाबी किसके पास होगी? नड्डा के पास होगी या Amit shah के पास होगी? तो आने वाले चंद दिनों में ये पता चलेगा कि नड्डा वाकई प्रेसिडेंट है या बिल्कुल नाम के प्रेसिडेंट है और असली प्रेसिडेंट Amit shah ही हैं। क्योंकि अगर असली प्रेसिडेंट Amit shah हैं तो नड्डा कितने दिन बर्दाश्त करेंगे कि वो नाम के प्रेसिडेंट हैं, उनके पास कुछ है ही नहीं। तो आइंदा चंद चंद दिन के बाद ये पता, बहुत दिलचस्प बात है कि क्या सूरत हाल होगी। दूसरी बात ये कि शायद Amit shah को ये भी था कि दिल्ली के इलेक्शन होने वाले हैं दो हफ्ते के बाद, उन्हें मालूम है कि उनका रिज़ल्ट उनकी पार्टी की हद तक क्या होगा, तो शायद यह कि बदनामी उन पे ना आए। लेकिन ये भी बात मुझे लगती नहीं, तो बहुत पहले से थी। लगता ये है कि BJP में सब खैरियत नहीं है। तो ये बातें मैं आपसे करना चाहता था, तो आप भी सोचिए कि जो मैं कह रहा हूँ उसमें कुछ दम है या मैं हवा में बात कर रहा हूँ। आप भी सोचिए कि बघेल ने जो कहा है उसमें कुछ सच्चाई है या नहीं है। आप भी सोचिए और हमें बताइए कि आपने क्या सोचा। आपका रिस्पांस हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आज यहीं तक, आगे फिर मिलेंगे किसी नए सब्जेक्ट पे बात करने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद।